आज हम आपको बताएंगे लेहंगा साड़ी बनाना लेहंगा साड़ी ऐसे बना के दे देते हैं कि उसको बांद भी नहीं सकते हलो दोस्तों सुमित फैसन डिजानर में आप सभी का स्वागत है यह देखिए अब इसमें ना हुक है ना कुछ है ना डोरी लगाने का कोई सिस्टम है तो इसको बांद है कैसे है तो इसको मैं फूल इस्टिच करूँगा यह अभी हाफ इस्टिच है यह देखिए अभी इसको मैं ऐसी बांद के आपको रिखा रहा हूं अब इसका मैं हम रखके बेल्ट बना लें अब दूसरी साथ से सिलाई लगाएंगे और यह हमारा बेल्ट बन गया है और यह अंदर के साइड कप्रा फोल्ड होगा इस पूरे में हमें बेल्ट लगाना है कि भी बना है और यह हमारा अर प्रो चुष में है कि अवरा है और इसमें आप हुक लगाएंगे इसमें पूरे कली में आपको बेल्ट लगाना जहां से आपकी कलियां सुरू हो रही है और जहां लाश्ट हो रही है पूरे में लगाना देखें यहां से हमारी कलियां सुरू हुई है और यहां तक कली है इसके आगए यह प्ले ने पूरे में हमें बेल्ट लगाना है और इसका बेल्ट लग गया है और हुक भी लग गया है अब इसका कमर ना पेंगे हम और हमें 37 इंच कमर चाहिए तो हम 37 पे मारका लगाएंगे और एक कपड़ा लेंगे इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे दोनों साइड इसमें सिलाई लगा देंगे और इसमें पलेट डालेंगे और इसी में हमारा हुक पस जाएगा क्योंकि आई हम नहीं लगा सकते आई एक जगा कहीं फिक्स हो जाएगा और ये इसमें हम लूज टाइट से हम कर सकते हैं इसलिए हम कपड़े की आई बना रहे हैं इसको आई कहते हैं और एक साइड से हम ये बना लिया है अब इसको बेल्ट पर रखेंगे और जहां पर हमने मारका लगा था उसको बीच में रखेंगे आधा इधर आधा उधर दोनों साइड हम इसको निकालेंगे और इस पर एक सिलाई लगाएंगे जितने भी प्लेट इस पर है सब जगह इसमें टाकी लगाना है ताकि वह प्लेट खुले ना अब एक साइड हमने सिलाई लगा दिया है अब दूसरी साइड हम सिलाई लगाएंगे और सेम इसमें भी जहाँ जहाँ प्लेट है उस पर हम टाकी लगाएंगे ताक एक खुले ना और यह बेल्ट हमारा लग गया है और इसमें यह पटी भी लग गई है अब इस हुक को हम इसमें फसा के देखेंगे देखे ऐसे फसाना है और यह हमारा फिक्स हो गया फाइनल बन गया यह किसी में भी आप फसा सकते हो लूश टाइट कर सकते हो और यह हमारा फाइनल बन गया है वीडियो गर पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सस्क्राइब करें कमेंट करें और अपना बहुत ख्यार लखें मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद